खुद से जीतने और खुद से सीखने वालों को मेरा सलाम। नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel NHICS MPPSC में।
तो हम लोग to the point programme देख रहे थे और इसमें हमारा जो है तो paper4 पे हम लोग डिस्कस कर रहे थे to the point, है ना, key point के हिसाब से हम लोग पढ़ रहे हैं। इसमें हमने पहला टॉपिक पूरा कर लिया है और अब दूसरे टॉपिक पे हम लोग बात कर रहे हैं इस समय, है ना। तो दूसरा टॉपिक जो है तो उसमें हम लोग देख रहे हैं अभिक्षमता हमने देख ली है, लोक सेवा हेतु आधारभूत मूल्य भी हमने देख लिए हैं, है ना। तो आज जो हम देखेंगे तो आज हम देखेंगे अपना अगला टॉपिक जो कि सत्यनिष्ठा है, निष्पक्षता है और असमर्थकवादिता है, है ना। ये तीन टॉपिक हम लोग आज समझने का प्रयास करेंगे और मुख्य रूप से जो टॉपिक रहेगा वो क्या रहेगा, आधारभूत योग्यताओं के बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि पूरी जो यूनिट सेकंड का जो टॉपिक नंबर 2 है वो पूरा जो है तो आधारभूत योग्यता संबंधित है। इससे पहले हमने ये सभी चीज़ें पढ़ ली हैं, आप रिवीजन के लिए पिछला वीडियो ज़रूर देखें, है ना, इसकी प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो आप उससे इसको देखने का प्रयास करें और पॉइंट बनाएं, अपना नोट्स बनाने का भी प्रयास करें, जिससे आपको क्या है लिखने में आसानी होगी। तो यहाँ तक हमने देख लिया था, है ना, लोक सेवा हेतु आधारभूत मूल्य। आधारभूत मूल्य के बारे में एक बार फिर से बता दूं कि वो वे मूल्य जो लोक सेवाओं के लक्ष्य, उद्देश्य एवं आदर्शों को पूर्ण करने की दिशा में मार्गदर्शक का कार्य करते हैं, लोक सेवा हेतु आधारभूत मूल्य कहलाते हैं, है ना। और ये बेसिकली सिविल सेवा के जो है तो नींव होते हैं, है ना, बुनियाद होते हैं। और एक अच्छा लोक सेवक वही है जि-, जिसमें योग्यता हो, बिल्कुल ये तो ज़रूरी है, दक्षता भी हो, लेकिन साथ ही साथ उसमें मूल्य भी होने चाहिए, है ना। आधारभूत कुछ मूल्य हैं, वो मूल्य हों तब वह एक अच्छा लोक सेवक हो सकता है। तो आज हमारा इस टॉपिक की दूसरी क्लास और यूनिट सेकंड की ये पांचवी क्लास है, इसमें हम लोग आज देखने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले तो जो आधारभूत मूल्य हैं उनकी परिभाषाएं हमने देख ली। अब हम देखते हैं कि उनका वर्गीकरण किया गया है, कितने प्रकार के मूल्य हैं। तो सबसे पहले तो हम इसको तीन भागों में डिवाइड करते हैं। आज चूँकि मैंने काफ़ी चीज़ें लिख ली हैं जिससे ज़्यादा टाइम ना लगे, मैं इसको समझाता हुआ आपको चलता जाऊँगा। चूँकि ये to the point है तो ज़्यादा समय भी नहीं लगना चाहिए आपका, 20 से 22 मिनट में हम लोग पूरा टॉपिक कवर करने का प्रयास करेंगे। तो आधारभूत मूल्यों का वर्गीकरण हम देखें तो हम इसे तीन भागों में डिवाइड करते हैं। पहला है व्यक्तिगत एवं पारिवारिक, दूसरा है सामाजिक व्यवहार के मूल्य और तीसरा है राष्ट्रीय मूल्य। तो व्यक्तिगत और पारिवारिक मूल्य में आता है सत्यनिष्ठा। सत्यनिष्ठा मतलब सीधा सा बात करें तो आपकी जो कथनी है और करनी है उसमें जो समानता होती है उसे ही सत्यनिष्ठा बोलते हैं। समानुभूति है, अनामिता है, किसी का नाम प्रयोग किया लोक सेवा का नाम भी कभी आपने ये नाम नहीं सुने होंगे कि फला रोड हुई तो इसका शिलान्यास किस कलेक्टर ने किया, नहीं, किसी किसी नेता या मंत्री का नाम रहता है ना। तो ये क्या है, अनामिता, वो काम करते हैं लेकिन अपना नाम छुपा के रखते हैं। निर्व्यक्तिकता, अपना व्यक्तिगत कुछ ऐसा नहीं होता है ना। निष्पक्षता, निष्पक्ष रह के, तटस्थ रह के काम करते हैं। समर्पण और प्रतिबद्धता, किसी भी कार्य करने के प्रति जो उनकी मनोवृत्ति होती है उसकी बात की जा रही है, पूर्ण मनोयोग से वो काम करते हैं, तो समर्पण और प्रतिबद्धता हो गई और तटस्थता हो गई। तो ये क्या है, ये व्यक्तिगत या पारिवारिक मूल्य के अंतर्गत आधारभूत मूल्य आते हैं।
फिर आते हैं सामाजिक व्यवहारिक मूल्य, तो इसमें सहिष्णुता है। सहिष्णुता मतलब कि आप जो दूसरा व्यक्ति कुछ कह रहा है उस, उसको भी आप सुनें और यदि वो सही है तो आप उसको जो है तो सत्य मानें, तो वो क्या है, सहिष्णुता कहलाती है। पंथ निरपेक्षता हो गई, समावेशी हो गया, लोकतांत्रिक व्यवहार हो गया, समन्वय सहयोग है ना, समन्वय सहयोग की साथ साथ उपस्थिति होना, तो ये सामाजिक व्यवहार के अंतर्गत आता है। फिर बात आती है राष्ट्रीय जो आधारभूत मूल्य हैं, तो उसमें हम संप्रभुता की बात करेंगे कि हम एक दूसरे की संप्रभुता का सम्मान करेंगे, है ना। फिर यह संवैधानिक जो मूल्य हैं या जो संस्थाएं हैं उनके प्रति हम सम्मान का भाव रखें। एकता और अखंडता की बात करेंगे कि एकता और अखंडता बनाए रखने का भी हम प्रयास करेंगे, तो ये भी क्या है, ये हमारे मूल्य हैं। तो हम यदि आपसे सिंपल सा आधारभूत मूल्य के बारे में पूछ लेते हैं तो भी आप इतने सारे पॉइंट हैं, इनके बारे में आप दो दो तीन तीन पॉइंट लिखेंगे जिनके बारे में हम अभी आगे चर्चा करेंगे, है ना। अब एक छोटा सा पॉइंट मिला था कि प्रशासनिक नैतिकता क्या है। तो प्रशासनिक नैतिकता की आप सीधे सीधे डेफिनेशन या सिंपल सा आप कहना चाहें तो आप ये कह सकते हैं कि एक ऐसे मापदंड हैं, है ना, ऐसा मापदंड जो ये बताता है कि नैतिकता की दृष्टि से प्रशासन में, शासन में कौन सा कार्य किया जाना उचित है और कौन सा कार्य किया जाना उचित नहीं है, अर्थात अनुचित है। तो जो मापदंड ये बताते हैं उसे ही हम प्रशासनिक नैतिकता बोलते हैं, है ना। बाकी हमने इसके जो मुद्दे थे, समस्याएं थीं, सिफारिशें थीं, वो हमने पहले देख ली हैं, है ना। अब हम आते हैं आज के अपने पहले आधारभूत जो मूल्य हैं वो है सत्यनिष्ठा। तो सत्यनिष्ठा के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। तो सत्यनिष्ठा की जो सबसे पहले पॉइंट आप बताएंगे परिभाषा के रूप में, तो आप ये बताएंगे कि व्यक्ति के आंतरिक मूल्यों की व्यवहारिक अभिव्यक्ति ही सत्यनिष्ठा कहलाती है। मतलब यदि आपका आंतरिक मूल्य है चोरी ना करना और आप चोरी नहीं कर रहे हैं वास्तविक रूप से, व्यवहारिक रूप से, तो आप सत्यनिष्ठ व्यक्ति हैं। मतलब आप कहते हैं तो वो आप करते हैं, है ना। दूसरा आप कह सकते हैं कथनी और करनी में समानता होती है। मनसा वचना कर्मणा, है ना, मनसा वाचा कर्मणा, जैसे अपन बोलते हैं मनसा वाचा कर्मणा। तो मन में जो आपके रहे वो चीज़, आप जो बोलें वो चीज़, और जो आप कर्म करें वो चीज़, वो तीनों जब एक समान हो जाती है, एक जैसी हो जाती है, तो उसे हम बोलते हैं क्या, सत्यनिष्ठा, है ना। आप बोल मन में कुछ और सोच रहे हैं, सामने वाले को बता कुछ और अलग चीज़ रहे हैं, और फिर आप जब करने की बारी आती है तो आप कुछ अलग कर रहे हैं, तो वो सत्यनिष्ठ व्यक्ति नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट आप इसमें लिखेंगे। अब आता है इसके प्रकार। तो प्रकार के बारे में सिंपल से हम बता सकते हैं कि इसमें चार से पाँच प्रकार हैं, है ना। बौद्धिक प्रकार, बौद्धिक सत्यनिष्ठा, व्यक्तिगत सत्यनिष्ठा, ब्रांड सत्यनिष्ठा, व्यावसायिक सत्यनिष्ठा और कलाकार सत्यनिष्ठा, ऐसे करके इसका है। तो बौद्धिक सत्यनिष्ठा की हम लोग बात करें तो बौद्धिक सत्यनिष्ठा मतलब कि इसमें दो चीज़ है, एक तो होता है स्वयं और दूसरा होता है पर, है ना। स्वयं मतलब क्या, खुद, पर मतलब क्या, दूसरे का, है ना। अब इसमें बात आती है मूल्यांकन की। तो आप खुद, आप जिन प्रतिमानों पे खुद का मूल्यांकन करते हैं, जिस कठोरता से आप खुद का मूल्यांकन करते हैं, उसी कठोरता से आप दूसरे का मूल्यांकन करें, है ना। या ऐसा कहें कि जिस जिस कठोरता के साथ आप दूसरे व्यक्ति का मूल्यांकन करते हैं, उसी कठोरता के साथ आप खुद का भी मूल्यांकन करें, तो ये क्या है, यह बौद्धिक सत्यनिष्ठा है। सबके लिए समानता, स्वयं के लिए भी और पर मतलब दूसरे के लिए भी। फिर बात आती है व्यक्तिगत। तो व्यक्तिगत सत्यनिष्ठा क्या है? तो व्यक्तिगत सत्यनिष्ठा में दो चीज़ आती है, एक तो आता है क्या, सिद्धांत, और दूसरा आता है आचरण।
सिद्धांत और आचरण, है ना। तो सिद्धांत और आचरण के बारे में बताएंगे। सिद्धांत आचरण मतलब क्या कि जो आपके सिद्धांत हैं वही आप आचरण भी कर रहे हैं, तो क्या है, ये आपकी व्यक्तिगत सत्यनिष्ठा है, व्यक्तिगत रूप से आप सत्यनिष्ठ हैं। फिर आता है व्यावसायिक सत्यनिष्ठा। तो व्यावसायिक सत्यनिष्ठा में क्या है कि जो आपका व्यवसाय है, है ना, व्यावसायिक मतलब सीधा सा व्यवसाय, व्यवसाय और व्यवसाय के जो आपके नैतिक नियम हैं, व्यवसाय के नैतिक नियमों का पालन, व्यवसाय के जो आपका नैतिक नियम है उसका पालन करना ही क्या है, व्यावसायिक सत्यनिष्ठा है। जैसे कोई वकील है तो भले चीज़ें उसको हैं कि ये है ये नहीं है, लेकिन वकील जो है उसका क्या है, उसके कौन से नैतिक नियम हैं, है ना, उन नियमों को उसे पालन करना चाहिए, है ना, वो चीज़ है। डॉक्टर है उसका क्या अपना जो ethics है उस वो क्या है ना, वो चीज़ें। फिर आता है कलाकार सत्यनिष्ठा। तो कलाकार सत्यनिष्ठा मतलब कलाकार सत्यनिष्ठा ऐसे समझ सकते हैं आप कि जैसे कोई भी ब्रांड है, है ना, जैसे माउंटेन ड्यू है तो ऋतिक रोशन बोलते हैं डर के आगे जीत है और ये सब चीज़ें। तो कलाकार सत्यनिष्ठा ये बोलती है कि आप वही बात कहें जो आप देखें, जो आप सोचें, है ना, आप उसका प्रयोग करें, और यदि वो वाकई वो चीज़ है तो आप फिर बोलें। जैसे कि शैम्पू का ऐड है, कोई हीरोइन कर रही है, उसके बड़े बाल हैं, हो सकता है कोई दूसरा शैम्पू यूज करती हूँ, है ना, लेकिन यदि वो वही शैम्पू यूज कर रही हैं और उनको उसका प्रभावकारी जो है तो सॉल्यूशन दिख रहा है, है ना, असर कर रहा है, तो हम क्या बताएंगे, हम उसमें बताएंगे कि भाई ये जो कलाकार है वो सत्यनिष्ठ है। तो आप सत्यनिष्ठा इस तरह से समझ सकते हैं, है ना। फिर आती ब्रांड सत्यनिष्ठा। तो ब्रांड सत्यनिष्ठा में अपन बात करें सुसंगत छवि, जैसे एप्पल का कोई प्रोडक्ट है तो उसके बारे में व्यक्ति की एक अलग छाप है कि हाँ एप्पल मतलब सिक्योरिटी, है ना, एंड्रॉयड है तो उसका अलग है, सैमसंग है उसका अलग है। तो जो ये क्या है, ब्रांड है, हर ब्रांड की एक अपनी अपनी खूबी है, है ना, वो क्या है उसकी छवि का निर्माण करती है। तो वो क्या है, वो ब्रांड सत्यनिष्ठा इस तरीके से हम बताएंगे कि ये ब्रांड सत्यनिष्ठा कहलाती है। तो सत्यनिष्ठा के प्रकार में आप सीधा सा बताएंगे बौद्धिक सत्यनिष्ठा, व्यक्तिगत सत्यनिष्ठा, ब्रांड सत्यनिष्ठा, कलाकार सत्यनिष्ठा और व्यावसायिक सत्यनिष्ठा। यहाँ पे आप लिख सकते हैं सुसंगत छवि। तो ये चीज़ें हो गई, है ना। अब आते हैं इसके अगला। तो आगे की जो मैं बात बताऊंगा, जैसे लाभ हो गया, महत्व है, है ना, या चुनौतियां क्या हैं सत्यनिष्ठा के मार्ग में, या इसके इसकी वृद्धि के जो उपाय हैं वो क्या हैं, तो वो एक कॉमन रहेगा। जितने भी आपके आधारभूत मूल्य हैं उन सभी मूल्यों का जो लाभ और महत्व है वो समान रहेगा, है ना। एक दो पॉइंट आप चेंज करने पड़ेंगे। चुनौतियाँ क्या हैं वो भी सब समान रहेंगी, है ना, और महत्व क्या है उनका वो भी समान रहेगा, और उन उनमें वृद्धि के जो उपाय हैं वो भी समान रहेंगे। तो आपको या अब जो मैं यहाँ पे बात करूँगा उसको आपको ध्यान से सुनना है और याद करना है। ये पॉइंट आपको हर आधारभूत मूल्य में लिखने ज़रूरी हैं, है ना। जब भी आप उनके लाभ, महत्व, उनकी चुनौतियाँ या उनके वृद्धि के उपाय, तो उनमें ये सब बिंदु आप लिखेंगे, ये सभी कॉमन चीज़ें रहेंगी, है ना। तो यहाँ इसलिए यहाँ पे जो है तो स्टार का चिन्ह बनाया गया है, है ना, कि आप समझें कि ये अति महत्वपूर्ण है। और इसी आप एक चीज़ पढ़ लेंगे एक बार तो वही चीज़ें आपको बार बार लिखनी है, है ना। तो सबसे पहले देखते हैं कि लाभ क्या है, है ना, सत्यनिष्ठा के लाभ क्या है या सत्यनिष्ठा का महत्व क्या है। तो सिंपल सा देखें, आप कहीं भी आप समझेंगे तो भाई सबसे पहले कहा था विश्वसनीयता, यदि आप सत्यनिष्ठ हैं तो विश्वसनीयता में वृद्धि होगी। कौन विश्वसनीयता वृद्धि होगी? मतलब जनता के प्रति और जो कर्म कर्मचारी हैं, है ना, ये यहाँ पे कर्मचारी है, है ना। तो जनता, यदि आप कोई अधिकारी हैं और काम आप सही ढंग से कर रहे हैं, आप जो बोल रहे हैं वही काम हो रहा है, तो जनता आपके प्रति क्या होगी? विश्वास पात्र बनेगी। आप विश्वास पात्र होंगे जनता के, तो जनता आप पर क्या करेगी? विश्वास करेगी। फिर कर्मचारी हैं, आपके जो अधीनस्थ हैं, आपके जो उच्चस्थ कर्मचारी हैं, कनिष्ठ हैं, वरिष्ठ हैं, तो उनके प्रति भी कैसा रहेगा? आपके प्रति विश्वास का भाव पैदा होगा। फिर कार्यकुशलता, यदि आप सत्यनिष्ठ हैं तो आपकी कार्यकुशलता, कार्य को करने की क्षमता है उसमें वृद्धि होगी, है ना, कार्यकुशलता में वृद्धि। फिर बात आती है गलती पर भी। अब बात, यदि मान लीजिए धोखे से आपसे कोई गलती हो जाती है, कोई काम आप नहीं कर पाते, लेकिन आप सत्यनिष्ठ व्यक्ति हैं, तो आपके द्वारा किया गया वह कार्य अपवाद माना जाएगा कि भाई गलती हो गई होगी इनसे, है ना, वो चीज़ है। तीसरा क्या है कि अधिकारी कर्मचारी में समन्वय, जो अधिकारी है जो कर्मचारी है उनके मध्य समन्वय की बात होगी, एक दूसरे की बात समझेंगे और कार्य को तेजी से करने का बात करेंगे। भ्रष्टाचार में कमी आएगी, जब कोई व्यक्ति सत्यनिष्ठ है, सब चीज़ें हैं, तो भ्रष्टाचार कैसा हो, कम हो जाएगा। सुशासन की बात करेंगे हम लोग कि सुशासन मतलब जो नागरिकोन्मुखी जो प्रशासन है उसकी बात हम करेंगे कि जो शासन प्रशासन है वो नागरिकों के जो काम है, नागरिकों के अनुसार जो है तो उसको संचालित किया जाएगा, ये चीज़ आएगी। फिर सामाजिक आर्थिक न्याय, सामाजिक आर्थिक न्याय की हम बात करेंगे कि जो भी योजनाएं लाई जा रही हैं, जो भी काम किए जा रहे हैं, तो उनका जो सामाजिक आर्थिक न्याय है वो समान रूप से सभी व्यक्तियों को उस, उसका वितरण किया जाएगा, तो ये चीज़ आती है क्योंकि आप सत्यनिष्ठ व्यक्ति हैं। फिर बात आती है जो आपकी योजनाएं हैं, जो नीतियां हैं, उनका जो उद्देश्य है, जो लक्ष्य है, उनकी प्राप्ति में भी आपके द्वारा किया गया कार्य जो है तो महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, है ना। इस तरीके से आप बता सकते हैं। भाई सामाजिक परिवर्तन भी एक बता सकते हैं, सामाजिक परिवर्तन में भी संभव है इसमें, क्यों? क्योंकि जनता पर विश्वास करती है। तो आप जो भी सामाजिक चीज़ें हैं, जो कुछ कुरीतियाँ हैं समाज में, यदि आप उसके विरोध में बात करेंगे तो जनता बात मानेगी आपकी, है ना, क्योंकि जनता पर विश्वास कर रही है। तो इस तरीके से हम लाभ और महत्व लिख सकते हैं, सभी में कॉमन है। भ्रष्टाचार हो गया, विश्वसनीयता है, कार्यकुशलता है, है ना, अधिकारी कर्मचारी समन्वय है, सामाजिक आर्थिक न्याय है, सामाजिक परिवर्तन है, तो इन सब चीज़ों को आप वहाँ पे मिला के लिख सकते हैं। तो ये क्या है, लाभ और महत्व। फिर बात आती है चुनौतियों की। तो चुनौतियों में सीधा सा आप याद रखेंगे कि जो भी आधारभूत मूल्य पूछे जाएंगे उनमें से आपको चुनौतियाँ लिखना है, तो आपको यही सब बिंदु सभी में लिखना है। जैसे चुनौतियों में क्या है, सबसे पहली चुनौती लाल फीता शाही है, यथास्थितिवाद है, उपभोक्तावाद है, भाई भतीजावाद है, भ्रष्टाचार है और कठोर नियमों का अभाव है। अब लाल फीता शाही क्या है? लाल फीता शाही आपने देखा होगा जब आप सरकारी कार्यालय में जाते हैं तो एक लाल कलर, लाल रंग के का जो कपड़ा है उसमें फाइल बंधी रहती हैं, है ना, बंधी रखी हैं, वो कोई मतलब ही नहीं। तो फाइलों का जो रखा रहना है ना एक जगह पर, तो वो क्या है, वो है लाल फीता शाही। पैसे नहीं आ रहे हैं, भ्रष्ट, उन, उनको जो है तो मुद्रा नहीं मिल रही है तो फाइल आगे नहीं बढ़ रही है। फिर आता है यथास्थितवाद। यथास्थितवाद मतलब जो जैसा चल रहा है उसको चलने दीजिए। आप एक अधिकारी के तौर पे गए हैं किसी विभाग में, है ना, लेकिन आप भी यदि यथास्थितवाद है मतलब आप बोलेंगे अरे ठीक है जो चल रहा है चलने दीजिए, कोई सुधार उधार की ज़रूरत नहीं है, तो वो हो गया। फिर बात आती है उपभोक्तावाद। उपभोक्तावाद मतलब पैसे, पैसे देख काम कराना, है ना, सिंपल सा, तो वो चीज़ हो गई। भाई भतीजावाद मतलब एक अधिकारी है, उसी का कोई बेटा है, या कोई नेता है उसका कोई पुत्र है, उसका कोई बेटा है, भाई है, तो उनके माध्यम से कार्य कराना। भ्रष्टाचार तो आप समझ ही गए हैं ना। कठोर नियमों का अभाव मतलब यदि आप कोई गलत काम भी करते हैं, जब सत्यनिष्ठ नहीं भी हैं तो भी कठोर ऐसे कोई नियम नहीं है जिसमें आपको विशेष रूप से जो है तो नकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा। तो आप ये चीज़ें बता सकते हैं।
फिर बात आती है वृद्धि के उपाय, जो आधारभूत मूल्य हैं उनमें वृद्धि कैसे की जाए, तो उनके क्या उपाय हैं उनके बारे में बताएंगे। तो ये भी कॉमन पॉइंट है, इसको आप याद कर लेंगे आराम से, है ना, और पॉइंट आउट लिख लेंगे आप। अभी जैसे मैं बताता जा रहा हूँ आप लिखते चलें अपने नोट्स में, है ना, आपकी पॉइंट आपके बनते रहेंगे। तो पहला तो क्या है सत्यनिष्ठ आचरण, मतलब आपका जो आचरण होना कैसा होना चाहिए, आपका मन से, वाणी से, वचन से, कर्म से आप कैसे सुसंगत हों, आप समान बात करें, तो सत्यनिष्ठ आचरण होना चाहिए, इसके लिए सबसे बढ़िया उपाय। फिर दूसरा उपाय है सिटीजन चार्टर। सिटीजन चार्टर मतलब कि जो शासन द्वारा योजनाएं चलाई जाती हैं उनके पक्ष में, उनके साथ में, उनके साथ क्या-क्या चीज़ें हैं, उनका लक्ष्य क्या है, कितने दिनों के अंदर काम देना है, क्या-क्या सुविधाएं हैं, उनके बारे में भी विस्तृत और स्पष्ट जानकारी होनी चाहिए और उनका जो है प्रभावी क्रियान्वयन होना चाहिए। दूसरी बात। तीसरी बात आती है आचरण संहिता या नैतिक संहिता। तो आचरण संहिता आप क्या बताएंगे, जिस भी विभाग में आप हैं तो हर विभाग की अलग आचरण संहिता होती है ना, कोड ऑफ कंडक्ट रहता है, वो सब चीज़ें हैं। नैतिक संहिता है वो है, है ना, कि भाई कौन से कार्य सही है, झूठ बोलना है, ये सब भ्रष्टाचार, ये सब चीज़ें, तो ये क्या है स्पष्ट होना चाहिए। दूसरी बात। तीसरी बात आती है नैतिक मूल्यों का प्रसार, जो नैतिक मूल्य हैं आपके, सत्य, हिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ये सब चीज़ें हैं, तो उनका क्या है प्रसार किया जाए, या प्रसार किया जाए तो लोगों की भावना जो है तो इसके प्रति अच्छी होगी। फिर बात आती है पुरस्कार और दंड की व्यवस्था। पुरस्कार दंड मतलब यदि कोई व्यक्ति गलत कार्य करता है तो उसके लिए उसको दंड दिया जाए। दंड दिया जाए मतलब क्या, उसको बर्खास्त कर दिया, सस्पेंड कर दिया जाए, उसका डिमोशन कर दिया जाए, है ना, तो वो है। और यदि कोई व्यक्ति अच्छा कार्य करता है तो, तो उसको पुरस्कार दिए जाए। पुरस्कार दिए जाए का मतलब क्या है कि उसकी पदोन्नति कर दी जाए, उसको कुछ छुट्टियाँ दी जाए, है ना, तो ये सब चीज़ें, तो उसको सुविधाएँ प्रदान की जाएँ, ये चीज़ें। फिर बात आती है सत्यनिष्ठता जो है या जो, जो भी आधारभूत मूल्य है तो उसका जो वस्त-, मापन है वो वस्तुनिष्ठ आधार पे हो। वस्तुनिष्ठ मतलब कि एकदम क्लियर पॉइंट टू पॉइंट ये चीज़ें हैं, ये मानक हैं, बिल्कुल सही है। फिर है स्पष्ट व ईमानदार प्रभाव, सुझाव। यदि कोई व्यक्ति है प्रशासन में है तो आपसे कोई व्यक्ति सुझाव मांग रहा है तो आप उसे ईमानदार सुझाव दीजिए ना, कोई गलत सुझाव मत दीजिए कि ऐसा करो ऐसा करो, ईमानदार सुझाव कि हाँ भाई ठीक है ऐसा ऐसा कर सकते हैं। फिर बात आती है प्रशिक्षण की। तो प्रशिक्षण के क्षेत्र जो स्तर है उस पर विशेष ध्यान देना होगा दो क्षेत्रों में। सबसे पहले तो नौकरी जब आप ज्वाइन करते हैं, जब आपकी जॉब लग जाती है तो सबसे पहले प्रशिक्षण ही होता है और यहीं पे छोड़ दिया जाता है। तो ऐसा हो कि प्रशिक्षण जब आप कार्य करते रहें, नौकरी करते रहें, उसके दौरान भी बीच बीच में दो दो साल तीन साल के दौरान आपको प्रशिक्षण दिया जाए। और प्रशिक्षण कैसा हो, प्रभावी हो प्रशिक्षण और इंटरेस्टिंग प्रशिक्षण हो ना, आकर्षक प्रशिक्षण, जिससे जो अधिकारी हैं, जो वर्ग है, वो उसमें समझने का प्रयास करे, सीखने का प्रयास करे। फिर बात आती है जो स्थानांतरण की नीति है, पदोन्नति की नीति है, उसका निर्माण किया जाए, उसका निर्धारण किया जाए कि भाई कुछ नियम बनाए जाएं कि इस तरीके से स्थान-, स्थानांतरण किया जाएगा या इस तरीके से पदोन्नति की जाएगी। ऐसा नहीं किसी नेता काम नहीं हुआ तो तुरंत उसका स्थानांतरण कर दिया गया, ट्रांसफ़र कर दिया गया उसका, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना। फिर बात आती है जवाबदेहिता। जवाबदेहिता सुनिश्चित मतलब कोई भी कार्य आप कर रहे हैं तो उस कार्य को करने के प्रति आप जवाबदेह हैं कि ये काम यदि गलत हुआ है तो इसके प्रति जवाबदेह आप हैं, आपको उसकी जो है तो बताना पड़ेगा, कारण बताना पड़ेगा कि आप क्यों ये काम गलत हुआ है, ठीक है, वो चीज़ें हो गई। फिर बात आती है सबसे महत्वपूर्ण जो है कि ई प्रशासन का विस्तार। ई प्रशासन का आप विस्तार करेंगे, आप देखेंगे कि किस तरीके से जो है तो शासन प्रशासन में जैसे डिजिटल इंडिया है, एमपी ऑनलाइन है, लोक सेवा गारंटी अधिनियम है, है ना, ऑनलाइन जो काम करना है, तो उन सब चीज़ों पे आप विशेष फोकस करेंगे। तो इस तरीके से हम लोग ये समझ सकते हैं, है ना, पारदर्शिता में वृद्धि की जाए, है ना, तो ये सब क्या है, ये वृद्धि के उपाय हैं। तो वृद्धि के उपाय के रूप में आप समझ सकते हैं इसको। फिर हम बात आते हैं कि जैसे ये जो चीज़ें थी ये तो सामाजिक स्तर पे थी भाई, एक पूरे दायरे के अंदर, लेकिन यदि छोटे स्तर से बात करें, कोई व्यक्ति व्यक्तिगत रूप से कैसे इनमें वृद्धि करेगा उसकी हम बात करें, तो पहला पॉइंट क्या है कि समाजीकरण। आप समाज में रहते हैं, कोई व्यक्ति हो समाज में रह रहा है तो समाज में जैसे जिस प्रकार के मूल्य रहेंगे उसी प्रकार वो व्यक्ति भी, उसके भी नैतिक मूल्य इस तरीके से रहेंगे। तो समाजीकरण पहली बात। दूसरी बात पालन पोषण। आपका जो परिवार है, आपका जो परिवार है, आपका जो विद्या स्कूल जो विद्यालय है, वो सब चीज़ें, तो वहाँ पे उनका प्रभाव रहेगा, है ना। तो ये चीज़ कहते हैं सामाजिक मनोवृत्ति। सामाजिक ऐसे मनोवृत्ति है, वो किसी विषय के प्रति क्या सोच रहे हैं, है ना, क्या उनका सोचना है उस विषय के प्रति, वही आपकी मनोवृत्ति है, तो सामाजिक मनोवृत्ति। फिर बात आती है शैक्षणिक संस्थान, मतलब आपका स्कूल कॉलेज, वहाँ आपको क्या सिखाया जा रहा है, क्या पढ़ाया जा रहा है, वो चीज़ मायने रखती है। फिर बात आती है मीडिया कैंपेन। मीडिया कैंपेन मतलब कि टीवी हो गया, है ना, जैसे वर्तमान में बात करें तो फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, यूट्यूब है, है ना, ट्विटर है, और जितनी भी सोशल मीडिया साइट्स हैं, तो सभी का उपयोग किया जा सकता है व्यक्तिगत स्तर पर जो है आधारभूत मूल्यों में वृद्धि के लिए। तो इस तरीके से हम लोग इसे बात कर समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो ये जो हमने बात की है उपाय की, है ना, चुनौतियों की और लाभ तथा महत्व की, तो ये आपको सभी में कॉमन रूप से लिखना है। आपको यदि कोई टॉपिक पॉइंट भूल जाता है तो भी आप इन्हीं पॉइंट को आप एक दो इधर उधर करके आप लिख सकते हैं। अब बात आते हैं अपना जो अगला जो आधारभूत मूल्य है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं कि वो क्या है। तो निष्पक्षता, अगला आधारभूत मूल्य जो है वो क्या है, निष्पक्षता है। तो निष्पक्षता में हम देखेंगे तो इसका सबसे पहले हम इसकी परिभाषा बताएंगे, है ना। तो इसकी परिभाषा क्या है कि व्यक्ति के द्वारा निर्णय करते समय सिर्फ वस्तुनिष्ठ कारणों, तथ्यों को आधार बनाए जाने का जो गुण होता है उसे ही बोलते हैं निष्पक्षता। मतलब जो तथ्य हैं, जो फैक्ट है, जो वस्तुनिष्ठ कारण है, उन्हीं को आधार बनाया जाए। कब? जब आप निर्णय करें। तो यदि आप ऐसा करते हैं तो आप एक निष्पक्ष व्यक्ति हैं, है ना। आप ये नहीं देखते कि ये मेरे मामा का लड़का है, मेरे बुआ का लड़का है, या मेरा पड़ोसी है, मेरा रूम पार्टनर है, या ऐसी कुछ चीज़ें, किसी नेता का बेटा है। नहीं, आप तथ्य देख रहे हैं, वो तथ्य यदि सही हैं तो आप उस आधार पर निर्णय करेंगे। फिर बात आती है इसमें दूसरा पॉइंट आप लिख सकते हैं कि यह न्याय का एक प्रमुख सिद्धांत है। न्याय, न्याय वही है ना जो किसी तरह पक्षपात ना हो, है ना। पक्षपात के बिना, किसी भय के बिना जो निर्णय दिया जाता है वही तो न्याय है, है ना। तो न्याय का प्रमुख सिद्धांत क्या है, निष्पक्षता है। इसमें जो है तो सार्वजनिक हित बहुत ही ज़रूरी होता है, या अपन कहें कि सार्वजनिक हित यदि है तो आप उसकी तरफ आप पक्ष ले सकते हैं उसका, बजाय कि निजी हित में, है ना। तो सार्वजनिक हित को ज़्यादा महत्व दिया जाएगा तुलना में किसके, तो व्यक्तिगत हित के। जैसे यदि हम बात करें कि यदि कोई आपका संबंधित है, अब अच्छा एक चीज़ और है कि निष्पक्षता मतलब कुछ लोग सिद्ध करने में लग जाते हैं, नहीं नहीं मैं बिल्कुल निष्पक्ष हूँ। मान लीजिए कि आप टीचर हैं और आप बोर्ड परीक्षा की कॉपी चेक कर रहे हैं, है ना, आपकी बेटी की कॉपी आपके सामने है, आप देखते हैं कि आपकी बेटी के जो नंबर आ रहे हैं, तो यदि इस सब्जेक्ट में इसके नंबर हंड्रेड में से नाइन्टी आ जाएंगे तो ये टॉप कर जाएगी, है ना। लेकिन आप सोचते हैं कि यदि मैं इसे नाइन्टी नंबर दे दूंगा, नाइन्टी प्लस दे दूंगा, तो लोग सोचेंगे कि यार देखो ये इसके पिता ने कॉपी चेक की होगी और इसने ज़्यादा नंबर दे दिया है। उस चक्कर में इस उस अपनी बेटी को वो कम नंबर देते हैं। जबकि होना क्या चाहिए, होना ये चाहिए कि जो आपकी बेटी ने लिखा है, यदि वो जो प्रश्न की डिमांड है यदि उसको पूरा किया जा रहा है तो आप उसको जो नंबर है वो दिए जाएँ। इसलिए उसके नंबर ना काट लिए जाएँ कि चूँकि आप उसके पिता हैं और आपको निष्पक्षता सिद्ध करनी है, या तो इसलिए उसके नंबर ना बढ़ा दिए जाएँ कि चूँकि आप उसके पिता हैं तो आप उसको ज़्यादा नंबर देंगे। तो सीधा सा बात यह है कि संबंधित को लाभ ना देना, विरोधी को हानि भी ना पहुंचाना, और यही जो है तो निष्पक्षता का एक पैमाना हो सकता है। तो आप निष्पक्ष रूप से जो है तो ऐसा ना करें, है ना। निष्पक्षता साबित करने के लिए अपने संबंधित के साथ भी अन्याय ना करें, ठीक है। तो ये है निष्पक्षता होती। बाकी इसके जो उपाय हैं, यदि बात करें कि क्या चुनौतियाँ हो गई, है ना, वृद्धि के उपाय हो गए, है ना, तो वो सब चीज़ें जो है तो अपन कैसे देखेंगे, अपन ऊपर जो अपन डिस्कस किया उसी से अपन को देखना है कि भ्रष्टाचार है, ये सब चीज़ें हैं, ऐसा ऐसा, है ना। फिर बात आती है असमर्थकवादी। असमर्थकवादी की हम लोग बात करें तो असमर्थकवादी सीधा सही है किसी दल विशेष से जुड़ाव ना होना, है ना। तो जैसे लिखा हुआ है किसी दल विशेष के प्रति लगाव, निष्ठा जैसे भाव की अनुपस्थिति जो है तो असमर्थकवादिता कहलाती है। जैसे लोक सेवक हैं आप, कोई लोक सेवक हैं, आप किसी नौकरी पे हैं, आप कोई अधिकारी हैं, तो आप किसी दल विशेष के प्रति निष्ठा जैसा भाव नहीं रखेंगे, है ना। और आप सभी दलों के प्रति कि सभी दलों के प्रति तटस्थ रहेंगे, क्योंकि पार्टी तो आती जाती रहेंगी, पाँच साल में फिर सरकारें बदल जाएंगी, लेकिन आप तो वही रहेंगे ना। तो आपको तटस्थ होकर जो राजकीय नीतियां हैं उनको लागू करने का प्रयास करना चाहिए, यही है असमर्थकवादिता। जैसे सरकारी नीतियां हैं, योजनाएं हैं, उनको क्रियान्वित करते हुए तटस्थ रहकर आपको राष्ट्रहित में प्रयास किया जाना चाहिए। तो असमर्थकवादी का सबसे सीधा सा अर्थ है कि तटस्थता का जो भाव है यदि वो आपके अंदर है तो आप एक असमर्थकवादी व्यक्ति हैं, मतलब आप किसी का समर्थन नहीं करते हैं। तो इस तरीके से हमने अपना दूसरा भी ये समझ लिया है ना। तीन जो मूल्य थे वो हमने आज देख लिए हैं, सत्यनिष्ठा और निष्पक्षता और असमर्थकवादिता। शेष जो बचे हैं तो अपन अगले नेक्स्ट वीक में करेंगे। अगले वीक में कोशिश करेंगे वस्तुनिष्ठता, लोक सेवा प्रति समर्पण और सहानुभूति, ये टॉपिक हम लोग कर लें। और नेक्स्ट में हम लोग सहानुभू सहिष्णुता और कमज़ोर वर्गों के प्रति संवेदना और करुणा की बात कर लें। तो इस तरीके से हमने ये पॉइंट देख लिया है, आप इसको देखते रहें और ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शेयर भी करते रहें। और हमारा टेलीग्राम चैनल आपको पता ही है, N H I C S M P P S C, आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं N H I C S M P P S C के नाम से, है ना। तो चलिए जुड़े रहिए, मिलते रहिए।
ठीक है, बढ़िया है। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि हमारा प्रयास अच्छा लगे तो आप इसे प्रोत्साहित भी ज़रूर करें, जिससे हमारा मोटिवेशन वीडियो बनाने के लिए बना रहे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, कोशिश करते रहिए, क्योंकि कोशिश किए बिना जय जयकार नहीं होती। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।